हैलो केट्स, विल्कम टू कैट कड़ा केट्स तो बच्चों आज के वीडियो में अम चानेंगे बात्रूम के सामानों के नाव in English and Hindi, so let's begin दर्पन, इसको इंडी में आइना भी कहते है, इसको इंग्लिश में कहते है, मिरर कंगी इसको इंग्लिश में कहते हैं कूम साबून इसको इंग्लिश में कहते हैं सोब साबून दानी इसको इंग्लिश में कहते हैं सोब ट्रे बाल्टी इसको इंग्लिश में कहते हैं बकेट ये हैं मग, इसको इंग्लिश में कहते हैं मग ये हैं दंत का ब्रिश, इसको इंग्लिश में कहते हैं टूथ ब्रिश दंत मंजन, इसको इंग्लिश में कहते हैं टूथ फेस्ट तोलिया, इसको इंग्लिश में कहते हैं टेविल केशमर्जक इसको इंग्लिश में कहते हैं शैंपू दाड़ी बनाने की क्रीम इसको इंग्लिश में कहते हैं शेविंग क्रीम दाड़ी बनाने का ब्रेश इसको इंग्लिश में कहते हैं शेविंग ब्रेश ये हैं उत्सरा इसको इंग्लिश में कहते हैं रेजर यहें कपड़ा दोने का यंत्र इसको इंग्लिश में कहते हैं वाशिंग मशीन कपड़े दोने का पाउडर इसको इंग्लिश में कहते हैं वाशिंग पाउडर यहें कपड़ा दोने का ब्रेश इसको इंग्लिश में कहते हैं क्लॉथ वाशिंग ब्रेश ये है नल, इसको इंगलिश में कहते है टैप ये है कच्रा का डब्बा, इसको इंगलिश में कहते है डस्ट बिन ये है शोचासन, इसको इंगलिश में कहते है कमोड ये है शोच का कागच, इसको इंगलिश में कहते है टॉयलेट पेपर गीजर इसको इंग्लिश में केते हैं गीजर स्नान टब इसको इंग्लिश में केते हैं बात टब यह हैं चिलमची इसको इंग्लिश में केते हैं वाश बेसिन मुक्कदवन इसको इंग्लिश में कहते हैं मौतवाश फुहारा इसको इंग्लिश में कहते हैं शवर यह है तंगना इसको इंग्लिश में कहते हैं हैंगर यह है इत्र इसको इंग्लिश में कहते हैं पर्फ्यूम यह है बाल सुकाने की मशिन इसको इंगलिश में केते है एट ड्रैयर यह है जीब चिलनी इसको इंगलिश में केते है टंग क्लीनर तो बचों आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई